Hello, welcome to Ken Studies CAPF AC 2020 का। सो Paper 1 का इस, इस वीडियो में हम Paper 1 के मार्क्स के बारे में एनालिसिस करेंगे, उसके मार्क्स के बारे में हम देखेंगे। ऑलरेडी हमने आपको, अ, डिस्कस किया कि, अ, Paper 2 के मार्क्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। हाईएस्ट, अ, फॉर एग्जांपल Paper 2 में 122 था, अ, और Paper 2 में लोएस्ट जो था वो 72 था, यानी कि यदि हम डिफरेंस देखें तो 50 मार्क्स का डिफरेंस होता है। जो Selected Candidate हमने ऑलरेडी बताया था कि 175 जो कैंडिडेट हैं, यानी कि जो ओपन लिस्ट में जो हैं उन कैंडिडेट के हमने मार्क्स लिए थे। तो इस वीडियो में हम Paper 1 के मार्क्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जब देखो, अ, रिटन का रिजल्ट होता है या एग्जाम होता है तो so many candidates are claiming 180 आ रहा है, 190 आ रहा है। अ, तो मैं ऑब्वियसली बात है जब तक डेटा नहीं आता है, फॉर एग्जांपल आप एक एस्पिरेंट हो, आप यदि हमसे बोलोगे सर 225 में, अ, ये 250 में से 225 आ रहा है, तो मेरे पास आपको प्रूव करने का उस समय कोई मेथड नहीं है ना। उस समय मैं ये आपको कैसे कह सकता हूँ, अ, कि आप गलत हो या जो भी हो। बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं कि सर मैंने एनालिसिस किया है, रिसर्च किया है, so many candidates are getting 170 plus, लेकिन जब मार्क्स आता है तो 1 2 4 ऐसे, हाँ कुछ ऐसे कैंडिडेट होते हैं आई एक्सेप्ट कि वो शायद बहुत अच्छा रिटर्न में कर लिए हुए होते हैं, लेकिन मान के चलो वो फिजिकल क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, वो मेडिकल में रिजेक्ट हो जाते हैं या फिर उनका जो फिजिकल स्टैंडर्ड, अ, क्लियर नहीं हो पाता। लेकिन, अ, ऐसे कैंडिडेट भी होते हैं, बट जिनके जो सिलेक्शन हुए हैं, जो फाइनल सेलेक्ट हुए हैं कैंडिडेट, हम उनके मार्क्स के बारे में देखेंगे। तो यदि हम Paper 1 के हाईएस्ट स्कोर को देखें तो one sixty one, one sixty one point three four है, और ये 161.34 फॉर्चुनेटली जो है फर्स्ट रैंकर जो है वो उसका Paper 1 में हाईएस्ट है। जैसा कि हमने बताया था कि Paper 2 में जो हाईएस्ट है वो 8th रैंक वाले का है, ठीक है। तो Paper 1 में 161.34 हाईएस्ट स्कोर है, यानी कि कोई भी 170 जो कैंडिडेट बहुत सारे बोल रहे थे कि मैं पर्सनली ऐसे 10 लोगों को जानता हूं जिनके 180 प्लस हैं, लेकिन ऐसे एक भी नहीं है। ये जो यूपीएससी ने मार्क्स रिलीज किया है, हाँ हो सकता है कि वो उनके सारे दोस्त जो हो सकते हैं ऐसे कि सारे के सारे फिजिकल में डिस्क्वालीफाई हो गए हैं या व्हाटसोएवर, लेकिन मुझे जो स्कोर ये नहीं है, ये जो यूपीएससी ने दिया है मैं उसके आधार पर कहता हूँ। और जो लोएस्ट स्कोर है, लोएस्ट स्कोर इसमें है 99.34, ठीक है। तो 99.34 यदि हम देखते हैं तो डिफरेंस कितना आता है, 62 का डिफरेंस है।
Paper 1 में यदि डिफरेंस जो क्या, क्या था, हाईएस्ट और लोएस्ट में 50 मार्क्स का डिफरेंस था पेपर, Paper 2 में, और Paper 1 में जो हाईएस्ट और लोएस्ट का डिफरेंस है वो 62 मार्क्स का है। अब समझ सकते हो कि ये डिफरेंस, अ, कितना ज़्यादा होता है। एक एक नंबर, दो दो नंबर आप यदि, अ, टोटल वाले का मार्क्स हमने आपको बताया हुआ है कि टोटल, अ, कितने, ये जो इंटरव्यू वगैरह है, बहुत सारी चीज़ों को हमने, अ, आपको बताया हुआ है। तो उसमें आप देखोगे कि जो, अ, लोएस्ट स्कोर में होते हैं, इन द सेंस कि जो सपोज जनरल का कट ऑफ 325 गया तो 325 में देखो कई कैंडिडेट होंगे, 326 में कई कैंडिडेट होंगे, 327 में कई कैंडिडेट हैं, 328 में कई कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो ये सारे यदि आप देखोगे उसमें से ये स्कोर यदि, तो लगेगा कि हाँ बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका जो स्कोर है वो आपका एक, एक ही बैंड में बहुत सारा होता है। और ये डिफरेंस समझ सकते हो 62 का डिफरेंस है लोएस्ट और हाईएस्ट, हाईएस्ट और लोएस्ट के बीच में, ये बहुत ज़्यादा क्रिएट करता है। 5 मार्क्स 10 मार्क्स एक्स्ट्रा जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। अब हम टॉप 10 मार्क्स की यदि बात करें, जो टॉप 10 है तो 161.34 आपका पे-, अ, फर्स्ट रैंकर है, फिर 160.66, 160, 160, 156.66, 156.66, 156.66, 155.34, 155 point, अ, 155.34 और one fifty six, अ, fifty four point six six और ये 154, ठीक है। तो यदि हम ये टॉप, अ, कैंडिडेट का मार्क्स यदि देखते हैं, ठीक है ना, तो ये टॉप कैंडिडेट के, ये टॉप 10 कैंडिडेट हैं, इनके ये मार्क्स हैं, ठीक है। तो ये फर्स्ट रैंकर है, means first ranker in the sense कि ये फर्स्ट रैंकर एग्रीगेट भी है और फर्स्ट जो है इनका Paper, अ, 1 में, अ, है। अब Paper, अ, 2 का हाईएस्ट स्कोर 3, तो ये आपके टॉपर्स टॉप 10 Paper 1 के स्कोर हैं। अब हम यदि लोएस्ट वाले स्कोर को देखते हैं तो 99.34, 102, 102, 103.34, 104, 105.34, 105.34, 105.34, 107, okay, 107.34, 107.34, ठीक है। ये 10 जो है स्कोर लोएस्ट में से हैं ये स्कोर, यानी कि समझ सकते हो कि एनीवे ऑब्वियसली बात है इसमें से रिजर्व कैटेगरी के ये जो ये कैंडिडेट सारे जो भी हैं ये आपके रिजर्व कैटेगरी के हैं, क्योंकि ऑलरेडी जान रहे हो कि जो जनरल का कट ऑफ है इससे काफ़ी ऊपर है। तो जो आपके ये सारे के सारे ऑब्वियसली है पेपर, आ, वन में ये सारे के सारे रिजर्व कैटेगरी में है। ऑब्वियसली बात है जो एन नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं जो कि ऑलरेडी इससे बहुत सारे कैंडिडेट इन द सेंस की मैं समझता हूं हजारों कैंडिडेट जो हैं इन स्कोर से ऊपर किए हुए हैं, लेकिन ये रिजर्व कैटेगरी का है। But at the end of the day obviously है कि हर कैटेगरी का आपका जो भी सीट्स है उसी अनुसार हो गए। ए लॉट ऑफ कैंडिडेट होते हैं कि जिनको लगता है कि मैंने तो इससे ज़्यादा स्कोर किया हुआ है फिर भी मैं सेलेक्ट नहीं हूँ, तो दैट्स द थिंग, हम उस पर उस डिबेट में नहीं जाएंगे, जस्ट हम स्कोर की बात देख रहे हैं। तो ये आपका टॉप, टॉपर्स के स्कोर हैं Paper 1 के, और ये आपका लोएस्ट बॉटम स्कोर है। हम यदि प्रिपरेशन करते हैं तो हम 150 को Paper 1 में बेंचमार्क देखते हैं। जैसे हमने बताया था कि जो Paper 2 है उसको मैं 90 एज ए बेंचमार्क देखता हूं कि 90 से लो आपका नहीं आना चाहिए। इन द सेंस है कि 90 आपका बेंचमार्क है, लेकिन इस बार जो भी है यूपीएससी मेहरबान रही तो बहुत मेजोरिटी कैंडिडेट जो है 100 प्लस स्कोर प्राप्त किए। लेकिन 150 यदि हम Paper 1 में बेंचमार्क लें तो 150 जो है ओनली आपके 17 ऐसे कैंडिडेट हैं जो 150, अ, 150 या उससे ऊपर मार्क्स ला पाए हैं। जस्ट 17, यानी कि लेस देन 10% कैंडिडेट सिर्फ हैं ऐसे जो 150 या उससे ऊपर ला चुके हैं। 140 यदि हम बेंचमार्क देखें तो 140, अ, में 41 ऐसे कैंडिडेट टोटल हैं। ऑब्वियसली जब हम इसको बोलते हैं तो ये वाला भी कैंडिडेट इसमें शामिल है, तो 140 या उससे ऊपर जो है 41 ऐसे कैंडिडेट हैं। यदि हम 130 बेंचमार्क को देखते हैं तो ऐसे 86 कैंडिडेट हैं जो स्कोर किए हैं। और यदि हम ये देखते हैं कि उससे लो स्कोर में यदि देखते हैं तो 125, 125 से लो आप टॉलरेट कभी नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये 50% मार्क्स होता है। तो ये ऐसे जो हैं 110 कैंडिडेट हैं, यानी कि अब ये देखो तो हाफ से अधिक कैंडिडेट यानी मेजॉरिटी कैंडिडेट जो हैं वो कहीं ना कहीं आपके ये स्कोर 125 लाए हुए हैं। तो 125 से नीचे आप टॉलरेट नहीं कर सकते हो। हाँ, अब एक्सेप्शनल केस में कि आपका Paper 2 में टॉप में से है, टॉप 10 में से है, तब आप एक्सेप्ट कर सकते हो इस चीज को। मैं ओपन कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, I am not talking about reserve category, because देखोगे रिजर्व कैटेगरी में आपके ये बहुत सारे कैंडिडेट हैं, लेकिन, अ, ये सेलेक्ट सारे हुए हैं। हाँ, इसमें से बहुत सारे हैं जिनका Paper 2 में भी अच्छा है। तो यदि ये बेंचमार्क लो तब भी एक तरह से ऑलमोस्ट हाफ कैंडिडेट हैं इसमें आ रहे हैं। लेकिन यदि आप ये एक तरह से बेंचमार्क लोगे, अब जैसे इस बार, अ, 21 वाले में बहुत सारे कैंडिडेट बोलते हैं कि मैं इतने कैंडिडेट को जानता हूं जो 180 प्लस लाए हुए हैं, 190 प्लस लाए हुए हैं। ऑब्वियसली है मैं उन चीज़ों पे कमेंट नहीं कर सकता हूं प्रॉपर तरीका से। हाँ, मैं ये जानता हूं कि फ्यू कैंडिडेट्स होते हैं जो हाई स्कोर करते हैं। अ, मेरे पर्सनल भी कई कैंडिडेट ऐसे हैं जो, अ, जिन्होंने, जिन पर मुझे ट्रस्ट है, तो उन्होंने बोला है 21 वाले में कि 150 वाले बहुत हैं, 160 वाले भी कुछ कैंडिडेट हैं।
ओनली वन या टू कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक बोला है कि 190 के क्लोज में मेरे मार्क्स आ रहे हैं। अब जब तक मैं मार्क्स देख नहीं लेता हूं, जब तक मैं मार्क्स उनका प्रॉपर मैं नहीं देखूंगा तो मैं बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं करूंगा। हाँ, जो कैंडिडेट सही ये होते हैं, जैसे जिन Candidates को मैं टेस्ट में गाइड कर रहा हूं, जिन कैंडिडेट से मैं पर्सनल जुड़ा हुआ हूं, मैं उनके मार्क्स देखता हूं तो यस वो कंपेरेटिवली एब्सोल्यूट तो कोई भी नहीं कर सकता है, लेकिन जिन कैंडिडेट ने जितने बोले थे वो करीब उनके उतने मार्क्स आ रहे हैं। हाँ, बहुत ऐसे कैंडिडेट थे जो हमारे कैंडिडेट थे जिनको मैं जानता हूँ, जिनको मैं गाइड कर रहा हूँ, तो उन्होंने Paper 1 में बोला लास्ट टाइम कम स्कोर आया, लेकिन इस बार जो है उसमें से बहुत सारे जो सेलेक्ट हुए तो उसमें से उनका था कि भाई मेरा 150, 160 प्लस ही 21 वाले में आ रहा। लेकिन at the end of the day आपको सिलेक्शन ये करने का मतलब है, ये देखो जहां मिड स्कोर के करीब आता है वहां आपके पास जरूर होना चाहिए, लेकिन जब मिड स्कोर है तो दोनों में आपको मिड स्कोर करना पड़ेगा। अब फॉर एग्जांपल आपका 325 कट ऑफ गया है तो आप क्या कर सकते हो, या तो 150 आप इसमें ले आओ, 150 यदि इसमें ले आते हो और आपका 90, तो 150 मान के चलो कि बहुत कम कैंडिडेट को आया है तो हम 140 वाले को बेंचमार्क लेते हैं, तो 140 यदि इसमें आ रहा है और आप इसमें चूंकि 100 बहुत लोगों को आया तो 95 यदि आप रखते हो तो 235 होता है, तो यानी कि 90 फिर इंटरव्यू में आपको लाने की जरूरत। लेकिन बहुत बार देखो कि अनएक्सपेक्टेड बहुत सारी चीजें होती है कि इंटरव्यू में देखो कि बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो बहुत अच्छा डिजर्व करते थे, कुछ ऐसे लोग हैं जिनका 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 5 नंबर से सिलेक्शन नहीं हुआ, तो उसका कारण क्या है कि इंटरव्यू में उन्होंने जो expectation था उसे बहुत बहुत खराब मिला। तो ये हो सकता है, ट्रेजेडी कैन हैपन। अपने को बेस्ट प्रिपेयर रखें। मैं समझता हूं कि Paper 1 जो है वो स्कोर आपके हाथ में होता है कि आपके हाथ में होने का मतलब है कि यदि हमने जितने करे हैं वो प्रॉपर तरीका से मिलेगा। उसमें पॉइंट में देखो स्कोर मिलता है कि 160.66, 155.34, ये, अ, 155.34, 156.66, ये स्कोर पॉइंट्स में आपको एब्सोल्यूट मिलते हैं, जितने हैं उतने। Paper 2 के स्कोर को हम एब्सोल्यूट स्कोर नहीं कहते हैं, इंटरव्यू के स्कोर को हम एब्सोल्यूट स्कोर नहीं कहते हैं। इसका कारण क्या है कि दो डिफरेंट एग्जामिनर होंगे तो दोनों Paper 2 में डिफरेंट मार्क्स दे सकते हैं और दोनों में डिफरेंस स्लाइटली नहीं बहुत ज्यादा भी हो सकता है, 20 मार्क्स का भी डिफरेंस हो सकता है, दिस इज ट्रू। और इंटरव्यू में डिफरेंट बोर्ड में सेम कैंडिडेट डिफरेंट स्कोर कर सकता है उस पार्टिकुलर मोमेंट पे, उस टाइम पे इंटरव्यूअर ने उसको क्या, हाँ इसका मतलब ये नहीं है कि वो बोर्ड अनफेयर होती है, लेकिन वो ह्यूमन टेंडेंसी है, ह्यूमन टेंडेंसी कि उस समय हम पार्टिकुलर उस जजमेंट जब हम कर रहे हैं, उस कैंडिडेट को देख रहे हैं, तो हमारा क्या, क्या कंपोनेंट को हम देख रहे हैं। हो सकता है सेम बोर्ड किसी दूसरे कैंडिडेट को आ, उसी उस उस डायमेंशन पे देखे जिस डायमेंशन पे इस कैंडिडेट को देखा, तो डिफरेंट डिफरेंस क्रिएट होता है, तो आपका डिफरेंस हो सकता है। लेकिन सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि आप एवरेज प्लस स्कोर करने का ये कोशिश करो। एवरेज प्लस स्कोर का मतलब है कि टारगेट रखो Paper 1 में, जो अब 22 वाले जो देने वाले हो तो 160 का Paper 1 में टारगेट रखो, और आप 110 का टारगेट रखो Paper 2 में, और इंटरव्यू में 100। अब ये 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 आपका एक तरह से ये आइडियल कभी नहीं होता, लेकिन मान के चलो कि इसमें आपका 140 ही आ पाया, जस्ट थोड़ी देर के लिए मानो इसमें 105 आ गया, हाँ हो सकता है इसमें 105 आ जाए या 90, तो कुछ थोड़ा सा कम भी होता है। एक स्टैंडर्ड थोड़ा सा ऊपर रखो, जो अपना बार है उसको ऊपर रखो कि हम इसको थ्रेशोल्ड को क्रॉस करेंगे। तो जस्ट देखो कि मार्क्स आपके Paper 1 में मैं देख रहा हूं कि Paper 1 के मार्क्स में अभी तक बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं क्रिएट हो हुआ है। इस बार यदि मार्क्स हाई बहुत ज़्यादा गया तो मेरा मानना है कि Paper 2 के कारण इस बार स्कोर जो कट ऑफ है वो Paper 2 के कारण गया है ज़्यादा। अदरवाइज यदि Paper 1 में देखा जाए, बिलीव मी, मैं अपने बैच की बात देखता हूं तो हमारे बैच में जब हम ट्रेनिंग करने गए थे तो टोटल 97 Candidates CAPF में ट्रेनिंग करने आए थे। मैं अपने बैच की बात कर रहा हूं, तो 97 कैंडिडेट आए थे, उसमें 60 प्लस ऐसे थे जिन्होंने वन टाइम एटलीस्ट मेंस दिया हुआ था सिविल सर्विसेज का, और जो 30 प्लस कैंडिडेट थे वो इंटरव्यू दिए हुए थे सिविल सर्विसेज का, सीएससी का इंटरव्यू। अब जैसे मैं एक दो कैंडिडेट का देखता हूँ, फॉर एग्जांपल एक हमारे साथ थे, वो ऑब्वियसली है, he is at this time he also resigned, he is assistant commissioner in his own state. तो उस टाइम जब वो uh, हमारे साथ आए थे, ऑलरेडी वो 3 टाइम इंटरव्यू में अपियर हो चुके थे, यानी कि ज्वाइनिंग के पहले CAPF में हमारे साथ ज्वाइन करने से पहले 3 टाइम्स उन्होंने सिविल सर्विसेज का इंटरव्यू दे रखा था। अब समझ सकते हो उनके भी स्कोर बहुत कम थे रिलेटिवली। आज के हम स्कोर यदि देखते हैं कि इस बार 100 प्लस जितने लोग का आया है, मैं बहुत सारे अच्छे अच्छे कैंडिडेट को देखता हूं। हमारे टाइम में उस समय किसी के 80 आ रहे हैं, किसी के 70 आ रहे हैं, किसी के 85 आ रहे हैं, 90 प्लस में बहुत अच्छा माना जा रहा था। हाँ, कुछ एक्सेप्शनल थे जो 100 प्लस वाले थे, लेकिन उस कंपेरिजन में देखता हूँ तो इस बार मार्क्स जो है Paper 2 में अच्छा मिला। और इनफैक्ट Paper 1 का यदि हम बेंचमार्क देखते हैं तो Paper 1 में तो मैं समझता हूं कि उस समय भी आ, ये जो स्कोर है, आ, जो एवरेज स्टूडेंट थे।
इस Paper 1 में उससे अच्छा था। हाँ, अब अच्छा और खराब को हम क्वेश्चन के पैटर्न पे भी कर सकते हैं। जो क्वेश्चन का लेवल है वो भी मायने रखता है। अब क्वेश्चन यदि यूपीएससी चाहे, इनफैक्ट आप देखोगे कि हाईएस्ट स्कोर, अ, सिविल सर्विसेज का प्री में देखो 116 भी आया है, तो इस बार 92.51 भी आया। तो ये क्वेश्चन पर भी डिपेंड करता है। हम इसको बेंचमार्क नहीं मानते हैं कि कोई बैच ये है और ये नहीं। जस्ट मैं समझा, जस्ट मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ए लॉट ऑफ, अ, जो है बहुत बार डिफरेंस नहीं होता, लेकिन यदि समटाइम कट ऑफ ऊपर जाता है तो कुछ जो होता है लीनियंसी पर भी डिपेंड करता है कि उस साल, अ, मैं 2013 में देखता हूँ तो मार्क्स जो है Paper 2 में बहुत टफ तरीके से चेक किया गया था और अच्छे अच्छे कैंडिडेट के बहुत कम मार्क्स आए थे। ठीक है, एक तो ये था कि 2013 में, अ, बहुत सारी चीजें एसे वगैरह में चेंज हुआ था, पैटर्न आपका चेंज हुआ था। तो जब चेंजेज होते हैं तो थोड़ा सा आपको फर्क पड़ता है, अ, चीजों को एडजस्ट होने में। Anyway, at the end of the day जो भी सेलेक्ट हैं, अ, वो डिजर्व करते हैं, इस बात को हमेशा मानो। कुछ लोग जो 2 नंबर 5 नंबर से सेलेक्ट नहीं हुए हो तो वो ऑलरेडी 21 वाले में सेलेक्ट हो जाएँगे, और जो जिनको लगता है हम 21 में अच्छा नहीं कर पाए या 20 कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिन जो हमसे जुड़े हुए हैं तो वो 20 वाले में ऑलमोस्ट श्योर थे कि हमारा फाइनल सिलेक्शन होगा, लेकिन और 21 में इसी वजह से वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, उनका रिटर्न भी नहीं क्वालिफाई हुए। तो आप हमेशा, मैं कहता हूँ कि ज-, हमेशा लगे रहो और आप सेटबैक कर सकते हो, आप ये हो सकता है आपका प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन आप वो उसको बैक करो, वो फिर, अ, आ जाओ। और 22 वाला जो एग्जाम सपोज है तो आप उसको 22 में अच्छा, अ, करो और ये अपना बेंचमार्क को थोड़ा सा बार को ऊपर करो कि हम, अ, सीट कितना भी आए, बहुत बार होता है कि वैकेंसी कितनी आ रही है, जो आना होगा वो आएगा। आप अच्छा स्कोर करते हो, अभी भी आप जस्ट इमेजिन करो अचानक कट ऑफ जो है वो 400 अभी नहीं जाने वाला है, आपका जो भी है 325 गया है, तो इस बार जो 21 वाला है उसमें स्कोर, अ, सेम यदि मैक्सिमम डिफरेंस आपका 5 का हो सकता है, क्योंकि कुछ अच्छे कैंडिडेट जो हैं ऑलरेडी सेलेक्ट भी हो चुके हैं और हर बार है कुछ का एज फिनिश होते रहता है, तो जनरली जो है मैक्स 5 मार्क्स का डिफरेंस हो सकता है। ठीक है, तो जिनको भी टेस्ट देना है, कुछ क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप, अ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, या फिर आप पर्सनल नंबर जो भी है व्हाट्सएप नंबर 8527146498 पे संपर्क कर सकते हो, या टेलीग्राम नंबर 7404909669 पे। यदि हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं और टेस्ट वगैरह के लिए संपर्क कर सकते हैं। Okay, thank you.